A very good morning all of you. तो आज के इस वीडियो में हम RS Aggarwal बुक का एक्सरसाइज नंबर 10D का solution करने जा रहे हैं। 10D का जो solution है, इससे पहले अगर आपने 10C का solution नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उस वीडियो को जाके देखिए, जो कि आई बटन में आपको दिख रहा होगा। हम टेन सी का जो वीडियो है उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखा हूँ। तो सबसे पहले मैं ये बोलूँगा कि आप टेन सी पहले सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद टेन डी कीजिए। तो स्टूडेंट, इस एक्सरसाइज में कुछ सब्सटीट्यूशन यूज किया गया है। ये चार ही तरह का सब्सटीट्यूशन यूज किया गया है पूरे एक्सरसाइज में। इस पूरे एक्सरसाइज में 52 या 51 क्वेश्चन है, तो उन सारे क्वेश्चन में ये चार ही तरह के सब्सटीट्यूशन है। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि अगर हमारे पास ऐसे सब्सटीट्यूशंस आए तो हम क्या करेंगे। स्टूडेंट, अगर under root a square minus x square है तो उस केस में हम x is equal to x को जो है हम a साइन थीटा या a cos theta put करेंगे। ठीक है, अगर under root a square plus x square है या सिर्फ a square plus x square है तो हम x को a tan theta, a tan theta या a cot theta put करेंगे। ठीक है, अगर x square minus a square है तो इस केस में इस x के जगह पे a sec theta या a cosec theta put करेंगे। वहीं अगर आपके पास a माइनस एक्स है तो इस केस में x के जगह पे a cos 2 theta put करेंगे। तो ये सबसे पहले क्वेश्चन solution करने से पहले ये चार जो फॉर्म है, चार जो सब्सटीट्यूशन के फॉर्म है, इसको आप एक पेपर पे लिख के सामने रखिए। हालांकि क्वेश्चन करते करते ये आपको याद हो जाएगा। तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। देखिए, क्वेश्चन लिखने के साथ मैंने आंसर भी लिख दिया है। जो मैं क्वेश्चन लिख के थोड़ा सा उधर देखने जाता था आंसर, तो कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा बहुत टाइम चला जाता था। हम कोशिश करेंगे कि वीडियो का जो लेंथ है ये कम से कम हो। तो चलिए इस तरह का जो सवाल है हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं। तो one minus cos x, one minus cos x का फॉर्मूला जो होता है, वन माइनस कॉस एक्स का फॉर्मूला होता है two sine square x by two और नीचे टू, ये टू टू से डिवाइड हो जाएगा।
और sine square x by two बाहर आके हो जाएगा साइन एक्स बाई टू, और हम जानते हैं साइन इनवर्स और बगल में अगर साइन है तो ये सिर्फ हो जाएगा x by two, therefore y is equal to x by two. अगर y x by two है तो dy by D x क्या हो जाएगा, one by two. That's your answer. देखिए वन बाई टू आंसर मैंने लिख रखा है और इसका आंसर क्या है, वन बाई टू है। जैसे ही आंसर आएगा मैं तो मैच कर ही लूंगा, आप भी मैच कर लीजिए। तो बहुत आसान सवाल था। वो यहाँ पे क्या हुआ, वन माइनस कॉस एक्स का फॉर्मूला यूज हुआ जो होता है two sine square x by two. चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो टू है, y is equal to tan inverse. अब देखिए साइन एक्स का जो फॉर्मूला होता है बाबू, वो होता है two sine x by two into cos x by two, ठीक है। और वन प्लस कॉस एक्स होता है two cos square x by two. ये टू टू से डिवाइड हुआ और एक कॉस एक कॉस से डिवाइड हुआ, तो आपका जो y आ जाएगा, देखिए ये वाला एक कॉस जो है एक कॉस से डिवाइड हुआ। हालांकि हम काट पीट नहीं करेंगे, काटने से क्या होता है कि कहीं ना कहीं आपका मार्क्स भी डिडक्ट हो सकता है। मैंने कई बार बताया है कि हम ऊपर नीचे डिवाइड करते हैं, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, ना कि कैंसिल करते हैं। ये टू टू से डिवाइड हो गया, एक कॉस एक्स एक कॉस एक्स डिवाइड हो गया, बच गया साइन एक्स बाई टू और नीचे कॉस एक्स बाई टू। तो y is equal to tan inverse tan x by two which is equal to x by two, और जब हम dy by dx निकालना चाहें तो ये आ जाएगा वन बाई टू। हाँ, आंसर क्या है इसका, वन बाई टू है। बहुत ही आसान, एक से दस तक तो बहुत ही आसान है। तो आ जाइए अब क्वेश्चन नंबर तीन में, इसमें भी वही फॉर्मूला लगेगा। स्टूडेंट एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको ट्रिगोनोमेट्री के सारे फॉर्मूले याद है तो ही आप इस एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज बहुत मुश्किल है। जो स्टूडेंट सामने लिस्ट करके, लिस्ट रख के कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि ये तो मैं आसानी से कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं आप एग्जाम के टाइम में मिस करने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से स्टूडेंट ट्रिगोनोमेट्री के सारे फार्मूले, वही 26 या 27 फार्मूले हैं, तो वो सारे फार्मूले आपके दिमाग में होने चाहिए, ना कि आपके सामने लिस्ट में। तो देखिए cot inverse one plus cos x ये होता है two cos square x by two, और साइन एक्स होता है two sine x by two into cos x by two. अब देखिए एक कॉस एक कॉस से गया, टू टू से चला गया, तो y is equal to ये होगा cot inverse cos x by two और sin x by two, और cos by sin क्या होता है, cot होता है। तो we can write it y is equal to cot inverse cot x by two which is equal to x by two। और हम dy by dx निकालना चाहें स्टूडेंट तो ये वन बाई टू होगा। आंसर कितना है, वन बाई टू है। तो एक ही तरह का जो फॉर्मूला है ये बार बार यूज हो रहा है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर में। फोर में भी सेम फॉर्मूला का यूज हुआ है। तो y is equal to cot inverse one plus cos x का फॉर्मूला होता है two cos square x by two और वन माइनस cos x का फॉर्मूला होता है two sine square x by two. तो हम इसे लिख दें two cos square x by two और by two sine square x by two. Two two गया काम से, कॉस स्क्वायर बाई टेन नहीं, ये साइन है, माफ कीजिएगा, ये साइन है। तो टू टू गया काम से, cos by sine cot square x by two, y is equal to cot inverse. अब देखिए कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट, रूट के अंदर cot square x by two है, रूट से बाहर आके क्या हो जाएगा, cot x by two which is equal to x by two and dy by d x जो होगा स्टूडेंट ये हो जाएगा वन बाई टू। जी हाँ, वन बाई टू क्या है, इसका आंसर है। तो चार सवाल में एक ही तरह का फॉर्मूला यूज हुआ था। अब आ जाइए पांचवें नंबर सवाल में। देखिए पांचवा नंबर सवाल थोड़ा सा ढंग का है, तो ध्यान से समझिएगा। Y is equal to tan inverse. अब देखिए हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में cos x से डिवाइड कर देते हैं। cos x plus sin x by cos x और नीचे क्या है, cos x minus sin x by cos x। Y is equal to tan inverse, cos by cos one और sin by cos tan। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, वन प्लस tan x और नीचे वन cos by cos one और sin by cos tan x। ठीक है, इतना हमने लिख दिया, दिखाई दे रहा है ना, वन माइनस tan x। तो y is equal to tan inverse, अब ये one minus tan x by one plus tan x ये फार्मूला होता है tan pi by four minus x का, सॉरी प्लस, ऊपर प्लस तो प्लस, ऊपर माइनस तो माइनस। स्टूडेंट एक चीज ध्यान रखिए, ये फॉर्मूले जो है ना वही देखिए हम कर क्या रहे हैं इसमें, हम differentiation कर क्या रहे हैं, लास्ट में जो x आ रहा है, एक्स बाई टू आ रहा है, उसी का तो हम differentiation कर रहे हैं। differentiation तो है नहीं, हम तो ट्रिगोनोमेट्री सॉल्व कर रहे हैं, ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी सॉल्व कर रहे हैं। तो स्टूडेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप ये फॉर्मूले को बार बार सॉल्व कीजिए, बार बार लिखिए, आपको याद हो जाएगा। तो tan इनवर्स यहाँ पे हम लिख सकते हैं tan pi by four plus x, tan inverse tan खत्म, इसको मैं इधर लिखता हूँ y is equal to, नहीं tan क्यों लिख रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा pi by four plus x, तो dy by D x क्या होगा, पाई बाई फोर का जीरो और x का वन, इसका आंसर कितना है वन है। चलिए तो इसको सॉल्व कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए पॉज करके। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। इसमें भी स्टूडेंट सेम तरह का सवाल है। देखिए ये वाला जो है cos one, cos plus sine और नीचे cos माइनस साइन है, तो हमने इसको क्या लिखा, ऊपर नीचे डिवाइड करके ये वाले स्टेप स्टेप को अगर मैं स्किप करूं या स्किप क्यों करना है, इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूं। तो देखिए मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को cos x से डिवाइड कर सकता हूँ, पर ऊपर में माइनस है और नीचे में प्लस है, तो y is equal to क्या हो जाएगा, tan inverse one minus tan x by one plus tan x, ठीक है। तो y is equal to tan inverse, ये फॉर्मूला है tan pi by four minus x का, tan इनवर्स tan क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो y is equal to pi by four minus x, hence dy by dx, pi by four का जीरो और माइनस एक्स का माइनस वन। तो ये है सिक्स नंबर सवाल का आंसर। सिक्स नंबर सवाल का, ओ हो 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 माफ करना, यहाँ पे कॉट था मैंने टेन कर दिया। देखिए।
ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे y is equal to cot inverse था, y is equal to cot inverse और यहाँ cot इनवर्स। स्टूडेंट आगे देखिएगा, माफ कीजिएगा आपके टाइम को वेस्ट करने के लिए। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, cot इनवर्स और ये tan है, तो हम tan को क्या लिख सकते हैं? देखिए हम जानते हैं कि cot theta is equal to या tan theta is equal to tan theta is equal to cot pi by two minus theta, ये हमने पढ़ा है टेंथ क्लास में और ट्रिगोनोमेट्री में भी ये चीज़ हमने पढ़ा है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, cot इनवर्स tan को हम क्या लिख सकते हैं, cot पाई बाई टू और माइनस ये वाला, ठीक है। तो pi by four minus x, इसे और क्या लिख सकते हैं, cot inverse cot pi by two minus pi by four और ये माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स। अब ध्यान दीजिएगा, कॉट इनवर्स कॉट क्या हो गया, खत्म हो गया, और pi by two minus pi by four क्या होगा, pi by four plus x, ये y हो गया। अब dy by D x क्या होगा, पाई बाई फोर का जीरो, एक्स का वन, तो ये आंसर क्या आ गया, वन आ गया। हाँ वन दिखाई दे रहा है, आंसर कितना आ गया, वन आ गया। तो स्टूडेंट वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Y is equal to cot inverse इतना है। तो देखिए वन प्लस कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta by two और वन प्लस, दोनों प्लस ही आ गया है। मुझे एक बार क्वेश्चन देखने दीजिए, कौन सा है सेवन नंबर सवाल, seven seven one plus cos नीचे में माइनस है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, वन प्लस कॉस क्या होता है, टू कॉस स्क्वायर थीटा और one minus cos two sine square theta by two. तो फॉर्मूला का यूज करेंगे, कॉट इनवर्स ऊपर में क्या लिख दें, टू कॉस स्क्वायर, जो भी थीटा है, थीटा कितना है थ्री एक्स, तो three x by two by two sine square three x by two, two से टू गया।
cot inverse root के अंदर कितना, cot square three x by two. Y is equal to cot inverse cot three x by two which is equal to three x by two. तो y is equal to three x by two, तो dy by d x three by y is sorry dy by d x कितना आ गया, three x by oh sorry three by two. तो ये था क्वेश्चन नंबर सेवन का solution. हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। तो देखिए हम एक चीज पहले आपको बताते हैं। अगर मान लो ए बाई बी है, सो स्टूडेंट क्या हम ए बाई बी को ऐसा लिख सकते हैं वन बाई बी बाई ए? बहुत आसानी से लिख सकते हैं। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, थोड़ा सा अरेंज करते हैं। Sec inverse one by one minus tan square x, और इसको हम नीचे लेके आ जाए, जैसे वो वाला है ए बाई बी था, ए को हम बी के नीचे लेके आ गए, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं one plus tan square x. और ये फॉर्मूला किसका है, कॉस टू एक्स का। तो हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse one by cos two x, और हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse sec two x, मतलब टू एक्स, y कितना आ गया टू एक्स, तो dy by D x क्या आ जाएगा, dy by D x क्या हो गया, टू आ गया। ठीक है, हाँ dy by D x कितना आ रहा है, टू आ रहा है। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। उम्मीद करता हूँ आप समझ रहे होंगे, मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा फास्ट हो रहा है, बहुत बेसिक सा सवाल है, दैट इज़ वाई मैं थोड़ा सा इसे जल्दीबाजी में कर रहा हूँ। अब देखिए y is equal to sine inverse, ये पूरा फॉर्मूला है cos टू एक्स का, ये जो पूरा ब्रैकेट के अंदर है ये फॉर्मूला है cos टू एक्स का। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, y is equal to sine inverse, और cos थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, sine pi by two minus theta. तो इसे हम क्या लिख दें, sine pi by two, theta के जगह पे क्या है, टू एक्स है। तो y is equal to sine inverse sine, ये गया काम से, और क्या बच जाएगा, pi by two minus two x. D y by d x क्या हो जाएगा बाबू, पाई बाई टू एक कांस्टेंट है जिसका differentiation zero, minus two x का माइनस टू, दैट्स ऑल। ठीक है, ये था नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का सवाल। अब हम आ जाते हैं, सॉरी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का सवाल नहीं, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का solution. अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे।
कोसेक इनवर्स, अब देखिए जो मैंने आपको बताया बाबू कि a बाई बी को क्या लिख सकते हैं, one by B by A, one by B by A लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। तो वैसे ही इसको हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to cosec inverse और ऊपर में वन रहने देते हैं और यहाँ पे क्या कर दें, two tan x by one plus tan square x, ठीक है। और ये फॉर्मूला है साइन टू एक्स का, तो हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, y is equal to cosec inverse one by sine two x और y is equal to cosec inverse cosec two x, है कि नहीं। और इसे और क्या लिख सकते हैं, टू एक्स के बराबर, y आ गया टू एक्स, तो dy by D x क्या आ जाएगा, it will be two. Answer कितना है, टू है। ये था टेंथ नंबर सवाल का solution. अब आ जाइए एलेवेंथ नंबर सवाल में। तो y is equal to cot inverse और कोसेक को हम क्या लिख सकते हैं, one by sine x. Cot को क्या लिख सकते हैं, cos x by sine x, ठीक है। Y is equal to cot inverse sine का एलसीएम ले लीजिए साइन एक्स, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिख दें, one plus cos x, formula use कर देंगे, कुछ बचा नहीं इसमें। Y is equal to cot inverse one plus cos क्या हो जाएगा, two sine square x by two, और साइन एक्स का फॉर्मूला जो होगा two sine x by two into cos x by two. Two से टू को उड़ा दीजिए, ये काटना नहीं है, ये मैं बार बार बताता हूँ, इसको ऐसे काटना नहीं है एग्जाम में सॉल्व करने के टाइम पे, बस हटा दीजिए सिंपली। ये एक साइन स्क्वायर है तो दो साइन है, तो एक साइन एक साइन से गया, ऊपर में क्या बच गया, साइन। तो y is equal to cot inverse sine by cos क्या हो जाएगा, tan x by two, tan x by, ठीक है। अब हम y को क्या लिख सकते हैं, y is equal to cot inverse cot pi by two minus x by, answer minus one by two है, नहीं वन बाई टू है। वन प्लस कॉस, देखो ओ हो हो हो।
देखिए y is equal to, माफ कीजिएगा student, cot inverse one plus cos होता है two cos square x by two और sin x होता है two sine x by two cos x by two. ठीक है, दो से दो गया, cos से cos गया, cos बाई sin क्या हो जाएगा, cot। तो y is equal to cot inverse, y is equal to cot inverse cot x by 2, y is equal to x by 2, therefore dy by dx is equal to 1 by, ठीक है, तो ये था solution 11 नंबर क्वेश्चन का। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। Y is equal to tan inverse cot x का फॉर्मूला क्या हो, हो जाएगा, tan pi by two minus x plus cot inverse, tan को हम क्या लिख सकते हैं, cot pi by two minus x। Y is equal to pi by two minus x और यहाँ पे pi by two minus x। तो y is equal to pi minus two x, तो dy by d x pi का differentiation zero minus two x का माइनस टू, इसका आंसर कितना आ रहा है, माइनस टू। तो ये है क्वेश्चन नंबर 12 का solution. वीडियो को पॉज कीजिए, नोट डाउन कीजिए। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। तो अब देखिए आ गया वो form, one minus a square minus x square रहे तो x is equal to a sine theta या ए कॉस थीटा पुट करेंगे, तो ये y मान लीजिए। तो y हम क्या करते हैं, let x is equal to cos theta, x को हम क्या मान ले रहे हैं, cos थीटा मान ले रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा, थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, cos इनवर्स x। थीटा हमारा कितना आ गया, cos इनवर्स x आ गया। ये थीटा का बाद में काम आने वाला है। तो y इज इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, sine inverse under root one minus cos square theta. तो y is equal to sine inverse, यहाँ पे क्या लिख दें, sine square theta, one minus cos square theta sine square theta होता है। तो y is equal to sine inverse और साइन थीटा, तो ये क्या आ जाएगा? थीटा, मतलब y बराबर थीटा, ठीक है। मतलब y बराबर थीटा किसके बराबर था, मैंने बोला था ना काम आएगा, तो y theta is equal to cos inverse x। देखिए y बराबर क्या आ गया? थीटा। अब हमारा थीटा का तो फंक्शन नहीं था ना, फंक्शन तो x का था, तो हम एट लास्ट थीटा के जगह पे x वाला टर्म पुट करेंगे। थीटा कितना था? Cos inverse x। तो हम क्या कर दिए, y is equal to cos inverse x put कर दिए। अब dy by D x क्या होगा भैया, डायरेक्ट फार्मूला बताया है, तो dy by D x क्या होगा? Minus one by under root one minus x square. यही आंसर आ गया। जी हाँ, ये था तेरह नंबर सवाल का solution. अब हम आ जाते हैं चौदह नंबर सवाल में। तो y is equal to यहाँ पे साइन है, यहाँ पे cos पुट करना पड़ेगा, ठीक है। तो let x is equal to cos theta, x is equal to cos theta, तो theta is equal to cos inverse x, ठीक है। थीटा कितना आ गया? Cos inverse x आ गया। चलिए पुट करते हैं, y is equal to sine inverse one minus cos theta by two, y is equal to sine inverse और वन माइनस कॉस थीटा कितना होगा? Two sine square theta by two by two. ये टू से टू डिवाइड हो गया और साइन स्क्वायर बाहर आके क्या हो जाएगा? साइन। तो y is equal to sine inverse sine theta by two और हमारा y जो है ये कितना आ जाएगा? थीटा बाई टू, y आ जाएगा थीटा बाई टू। तो हम y को क्या लिख सकते हैं? One by two into theta, theta कितना है? Cos inverse x। तो dy by D x क्या होगा? One by two into minus one by under root one minus x square. Cos inverse x का differentiation क्या होता है? Minus one by under root one minus x square. तो dy by D x को हम थोड़ा अरेंज करके लिख सकते हैं minus one by two one minus x square. तो ये आ गया फोर्टीन नंबर सवाल का आंसर। जी हाँ, बिल्कुल सही है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में। फिफ्टीन जो है इसमें भी वैसा ही है। तो let x is equal to cos theta, x को हम क्या पुट करते हैं? Cos थीटा पुट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा थीटा जो है वो आ जाएगा cos inverse x, ठीक है। ये मैं ब्रैकेट में बॉक्स में इसलिए बंद कर रहा हूँ क्योंकि हमको इसका बाद में काम आता है, ठीक है। तो हमारा अगर x cos थीटा पुट करेंगे तो हमारा y क्या होगा वो देख लेते हैं। Cos inverse Under root one plus x by two. तो वन प्लस एक्स, एक्स के जगह पे क्या है, वन प्लस कॉस थीटा और नीचे टू है। तो y is equal to cos inverse one plus cos theta क्या होगा, two cos square theta by two और नीचे टू, टू टू से डिवाइड हो जाएगा, कॉस स्क्वायर बाहर आके क्या हो जाएगा, सिर्फ कॉस, तो बच गया कॉस थीटा बाई टू, मतलब ये क्या आ गया थीटा बाई टू। तो y कितना हो गया one by two cos inverse x, क्योंकि थीटा हमारा कितना था कॉस इनवर्स एक्स। अब dy by D x क्या हो जाएगा, minus one two one by two one minus x square, यही आंसर है। तो वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए स्टूडेंट, काफ़ी आसान है ये। अब हम आते हैं सिक्सटीन नंबर सवाल में, cos inverse one minus x square. अब ध्यान दीजिए, x क्या पुट करेंगे, वन माइनस एक्स, इसको साइन पुट करेंगे तो बाहर आके ये क्या हो जाएगा, कॉस हो जाएगा। तो let x is equal to sine theta, तो theta is equal to sine inverse x. X जब साइन थीटा है तो थीटा क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स। तो y is equal to cos inverse one minus sine square theta, तो y is equal to cos inverse cos square theta, तो y is equal to cos inverse cos theta, तो y is equal to theta, तो dy y is equal to theta कितना था, sine inverse x, y is equal to sine inverse x, dy by d x कितना होगा, ये सब क्वेश्चन में कोई जान नहीं है, under root one minus x square. ठीक है, ये था सिक्सटीन नंबर सवाल, फिफ्टीन हुआ, हाँ सिक्सटीन नंबर सवाल का ये solution था। अब हम आते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। अब देखिए ध्यान समझिए, x is equal to अगर हम साइन थीटा पुट करते हैं या कॉस थीटा तो दोनों में बात बनेगा, या तो साइन पुट कर दीजिए या कॉस पुट कर दीजिए, दोनों में सेम ही आंसर आएगा। तो हम पुट करते हैं sine theta, let x is equal to sine theta. ठीक है, एक में आंसर माइनस में आ जाएगा, एक में आंसर प्लस में आ जाएगा, लेकिन दोनों सही है, दोनों में कोई गड़बड़ नहीं है।
दोनों में कोई गड़बड़ नहीं है। या तो साइन पुट करेंगे, साइन पुट करेंगे तो प्लस आएगा, कॉस पुट करेंगे तो माइनस आएगा। हालांकि आंसर दोनों भी सही है। तो ध्यान दे दीजिए, x is equal to sine theta, तो y is equal to यहाँ पे theta is equal to sine inverse x लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो sine inverse two sine theta under root one minus sine square theta, y is equal to sine inverse two sine theta और one minus sine square theta क्या होता है, cos square theta. Cos square theta root से बाहर आके क्या हो जाएगा, cos cos theta. Y is equal to sine inverse और ये क्या होगा, साइन टू थीटा। तो y क्या हो गया, टू थीटा, मतलब y is equal to two into sine inverse x. तो dy by D x क्या हो गया, two by under root one minus x square. तो ये था सेवनटीन नंबर सवाल का solution. स्टूडेंट देखिए जरा, मैं क्या करता हूं ना, x के जगह पे cos थीटा पुट कर देता हूं तो भी solution आएगा, बट आंसर जो है थोड़ा सा डिफर आएगा। Let x is equal to cos theta, तो y क्या होगा, साइन इनवर्स और पहले टू है तो टू cos थीटा, ठीक है, और अंडर रूट यहाँ पे theta is equal to cos inverse x, one minus cos square theta. Y is equal to sine inverse two cos theta into sine theta, one minus cos square theta क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा, रूट से बाहर आके sine theta. Y is equal to sine inverse sine two theta, मतलब यहाँ पे क्या हो गया, टू थीटा। तो y is equal to two into theta हमारा कितना है, cos इनवर्स x। तो dy by D x क्या होगा, minus two by under root one minus x square. तो स्टूडेंट घबराने वाली बात नहीं है कि हमारा माइनस आ रहा है क्वेश्चन में, आ, आंसर में प्लस आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। Both the solution are both the solution are correct, दोनों में कोई गड़बड़ नहीं है। या तो ये पुट कीजिए या तो ये पुट कीजिए। अब देखो तुम्हारे दिमाग में पहले कॉस आ गया और कॉस आ गया, कॉस से भी सॉल्व हो रहा है, ठीक है।
तुम्हारे दिमाग में पहले साइन आ गया, साइन से भी सॉल्व आ रहा है, हो रहा है, तो तुमको एग्जाम में कैसे पता चलेगा क्या लाना है, क्योंकि आंसर जो है कभी प्लस देता है कभी माइनस देता है। तो स्टूडेंट जो आपके दिमाग में है वो काम कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई जरूरी नहीं है कि साइन ही पुट करना, कोई जरूरी नहीं है कि कॉस ही पुट करना है। जिससे आंसर आ जाए, जिससे पूरे तरह से solution आ जाए, वो वाले स्टेप को आप पुट कीजिए। मेरे पास आंसर है यहाँ पे सामने लिखा हुआ, इसलिए मुझे समझ आ रहा है कि अगर मैंने कॉस लिया तो यहाँ माइनस आ जाएगा और it will not match to the given answer. तो हमने क्या किया, साइन ले लिया, लेकिन कोई है जो कि कॉस भी ले सकता है, वो आंसर तो बार बार देखेगा नहीं, तो आप ये वाला solution भी सही है। अब मैं आपको इसी इसी एक्सरसाइज के 25 नंबर सवाल, स्टूडेंट कॉपी किताब को खोलिए, 25 नंबर सवाल को और 31 नंबर सवाल को देखिए, ट्वेंटी फिफ्थ और 31 नंबर सवाल, दोनों एग्जैक्टली सेम सवाल है, बट जरा आंसर देखिए तो 25 नंबर और 31 नंबर सवाल को पहले देखिए। Question are same but their answer are different. The answer of twenty fifth number question is 1 by 1 plus x square, but the answer of 31 number sawal, while 25th and 20, uh, 31st both are same, but the answer are quite different. One is plus and another is minus. So how can you decide? How can you decide uh, to how to put the values, how, how to put the values of x and y? हम x का वैल्यू जो है कैसे पुट करें, ये हम कैसे पता लगा पाएंगे? नहीं पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो जो आपके, अच्छा तुम ही बताओ ना, 25 नंबर सवाल और 31 नंबर सवाल दोनों क्या है, सेम है। अब दोनों सवाल जब सेम है स्टूडेंट, तो आंसर भी इसके सेम आने चाहिए, लेकिन आंसर डिफरेंट है। तो ये प्रूफ करता है कि आप दोनों में से कोई भी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक में tan पुट किया है और एक में कॉट पुट किया है। जब tan पुट किया है तो आंसर प्लस आ रहा है, और जब कॉट पुट किया है तो आंसर क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है। तो आप फ्री हैं दोनों भी चीज पुट करने के लिए। जैसे मैंने यहाँ पे solution बताया, एक में जब मैंने साइन पुट किया तो हमारा आंसर प्लस आ रहा है, लेकिन वहीं जब मैंने कॉस पुट किया सेम ही क्वेश्चन में, हम बहुत आस, आसानी से बना लिए, बट आंसर क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है। तो देखो ये इसका पूरा जो एक्सप्लेनेशन है ना, वो ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर में मैं बता सकता हूँ, लेकिन वीडियो का लेंथ बहुत बड़ा हो जाएगा। वो ट्रिगोनोमेट्रिक कॉन्सेप्ट में मैं इस चीज़ के लिए ना मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि पुट करने पे वो क्यों आता है, inverse trigonometric फंक्शन में डोमेन और रेंज से रिलेटेड है, ठीक है। तो हम अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर, पहले इसको पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम चलते हैं 18 नंबर सवाल पे। 18 नंबर सवाल ये तो डायरेक्ट देख के बता दोगे इसका आंसर कितना आ जाएगा, three by under root one minus x square. क्यों? क्योंकि ये tan थ्री थीटा है, tan इनवर्स क्या कर देगा, let x is equal to tan theta, तो theta is equal to नहीं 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 tan नहीं, माफ कीजिएगा student, x is equal to sine theta put करेंगे तो theta is equal to sine inverse x। अब ध्यान दीजिएगा, y is equal to sine inverse 3 sine theta minus 4 sine cube theta. Got it? Now, as we know, the given formula is of the formula of sine 3 theta. So we can write it as a student sine 3 theta, and student we can also write is y is equal to 3 theta. We have the values of 3 theta, y is equal to 3 and the value of theta is sine inverse x. So student, dy by dx can be written as 3 into under root 1 minus x square, and we can arrange this answer as 1 minus x square. So the given question has the answer 3 by under root 1 minus x square, which match, match the given answer. So student, we have the solution of question number 18, and now we will proceed to the question number 19. So question number 19 we have given is y is equal to sin inverse 1 minus 2x square. Student, सबसे पहले ये सोचिए कि two one minus two x square ऐसा कोई फार्मूला है क्या? X के जगह पे कोई तो भी ऐसा ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन है क्या? तो जी हाँ, 1 माइनस टू साइन स्क्वायर x जो है ये फार्मूला होता है cos 2x का। तो चलिए हम पुट करते हैं, आ, x is equal to, let x is equal to sine theta, तो थीटा इज इक्वल टू बाबू ये हो जाएगा साइन इनवर्स x, ठीक है। So student, y is equal to sine inverse 1 minus 2 sine square theta, and this is the formula of cos 2 theta. तो y is equal to sine inverse cos 2 theta. अब बाबू ये cos 2 theta को हम कैसे भी करके साइन लाएंगे, साइन लाएंगे तो साइन इनवर्स साइन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो देखिए ध्यान से समझिएगा, हम इसको cos को ही साइन बना देते हैं। तो cos 2 theta को हम क्या लिख सकते हैं, sine pi by 2 minus 2 theta. Cos 2 theta को, 2 थीटा को क्या लिख सकते हैं, sine pi by 2 minus 2 theta.
तो y is equal to ये खत्म हो गया और हम इसको क्या लिख सकते हैं, sine pi by two minus two theta. और क्या लिख सकते हैं y को, इधर कर देते हैं y को, और क्या लिख सकते हैं, pi by two minus two sine inverse x. Theta के जगह पे हम क्या पुट कर दें, साइन इनवर्स एक्स पुट कर दें। So dy by dx is equal to pi by two का जीरो और टू साइन इनवर्स एक्स का one minus x square. So dy by dx can be arranged as minus two by under root one minus x square. ठीक है, तो ये है क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। 20 ध्यान समझिएगा, y कितना है, sec inverse under root one minus x. Student ध्यान समझो तो अगर इसको हम साइन पुट करें तो one minus sine square theta क्या हो जाएगा, cos square theta. Cos square theta root से बाहर आके क्या हो जाएगा, रूट से बाहर आके कॉस थीटा और one by cos theta sec theta. तो हम पुट कर सकते करते हैं let x is equal to sine theta, theta is equal to sine inverse x. ठीक है, तो y can be written as sec है ना, sec inverse one by under root one minus sine square theta. Y is equal to sec inverse one by under root cos square theta. तो y is equal to sec inverse 1 by cos 2 theta. Y is equal to sec inverse sec 2 theta. नहीं नहीं नहीं, ये 2 नहीं आएगा, सिर्फ cos थीटा आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, sec थीटा आएगा। ठीक है, अब चलिए y is equal to सिर्फ थीटा, मतलब y is equal to sine inverse x, तो dy by dx क्या होगा, माइनस माइनस नहीं, one by under root one minus x square. ठीक है, यह है क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। tan इनवर्स है तो हम इसको tan ऊपर में साइन रखते हैं, इसको cos पुट करते हैं, नहीं, साइन रखते हैं तो नीचे cos sine by cos tan आ जाएगा। ठीक है, तो let x is equal to sine theta, तो theta is equal to sine inverse x. तो y can be written as बाबू tan inverse sine theta by under root 1 minus sine square theta. Y is equal to tan inverse sine theta 1 minus sine square theta, ये cos square theta होगा और रूट से बाहर आके cos थीटा जो कि मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो y is equal to tan inverse tan theta और जो कि थीटा के इक्वल आ जाएगा, और थीटा किसके बराबर है जी, ये साइन इनवर्स x के बराबर है। तो हमारा dy by D x जो होगा, साइन इनवर्स x का differentiation क्या होता है, one by under root one minus x square, जो कि आंसर हमारा वही है। क्वेश्चन नंबर 21 हो गया है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे, 22 पे। तो ये भी आसान सवाल है, इसको हम साइन पुट करते हैं। लेट x बराबर, देखिए ऊपर में साइन रहेगा, नीचे में इसको साइन पुट करेंगे तो ये बाहर आके कॉस होगा, वन प्लस कॉस का फॉर्मूला लग जाएगा, ऊपर साइन का फॉर्मूला लग जाएगा। इस तरह से बाबू आपको सोचना है, तीन चार स्टेप को आगे। अब तुमको लग रहा होगा कि हम सोचेंगे कैसे, हमको तो कुछ दिमाग में आ ही नहीं रहा है, सर क्वेश्चन बता रहे हैं तो हम उसको सॉल्व कर रहे हैं, है कि नहीं। ये स्टार्टिंग में होता है, जब आप धीरे धीरे सॉल्व करने लगेंगे ना, वो धीरे धीरे आप ऑटोमेटिक दिमाग में आ रहा है। ऐसा थोड़ी ना है कि मैं मैं कोई ऊपर से टपका हुआ इंसान हूँ, हर साल एक ही चीज़ को पढ़ाता हूँ, इसी वजह से पूरे दिमाग में आ गया है। आप भी अगर करेंगे और एग्जाम में जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन तो लिमिटेड ही आता है ना, तो ध्यान से समझिएगा। इसको हम x is equal to sine theta put करते हैं। बाबू तीन बार, चार बार, पांच बार सॉल्व करोगे ना, तुमको अपने आप एक कॉन्फिडेंस आएगा अपने अंदर। बार बार इसको सॉल्व कीजिए, एक बार वीडियो को देख लीजिए, सॉल्व कीजिए, नहीं समझ आता फिर से वीडियो को देखिए। स्टूडेंट मैं गारंटी देता हूँ, मैं मैं कोशिश करता हूँ हर एक रिलेवेंट कमेंट, इररिलेवेंट कमेंट पे मैं ध्यान नहीं देता हूँ, पढ़ता तो सब हूँ। तो जो रिलेवेंट कमेंट है जिसका कोई मीनिंग है, अगर आप ना डाउट पूछेंगे ना तो मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे देता हूँ, nine five zero three five one double seven double nine. अगर आपका सच में रिलेवेंट डाउट होगा ना तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, इवन आप कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। Definitely I will help you.
तो देखिए x is equal to sine theta, तो theta is equal to sine inverse x, y is equal to tan inverse x के जगह पे हम क्या पुट करें, sine theta one plus under root one minus sine square theta, y is equal to tan inverse sine theta और one plus one minus sine square theta, ये कॉस स्क्वायर थीटा होता है और कॉस स्क्वायर थीटा रूट से बाहर आके क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा। इसको चलिए कर देते हैं ऊपर, y is equal to tan inverse sine theta का फॉर्मूला लगा दीजिए, two sine theta by two into cos theta by two और नीचे इसको लगा दीजिए two cos square theta by two. Two two से गया, एक कॉस एक कॉस से गया, ऊपर में बच गया साइन और नीचे में बच गया कॉस। तो y is equal to tan inverse sine by cos क्या होता है, tan थीटा बाई, इसको जरा हम करते हैं स्लाइड और अब इधर देख लीजिए y is equal to theta by two. Student theta कितना था, साइन इनवर्स एक्स, तो dy by D x क्या होगा, वन बाई टू को रहने दीजिए और वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये आ गया आपका आंसर। हम्म, ठीक है, one by two root one minus x square. Student हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। वीडियो का लेंथ कितना हो गया है, ज़्यादा नहीं हुआ है, तो अब ध्यान से समझिएगा। Cot inverse one minus x square by x है, तो हम क्या पुट कर दें, कॉट है, तो हम इसे साइन पुट कर दें, ऊपर कॉस आ जाएगा, नीचे साइन आ जाएगा, ठीक है। तो लेट x बराबर साइन थीटा, तो theta is equal to sine inverse x हो गया, तो y is equal to cot inverse one minus sine square theta by sine theta, y is equal to cot inverse one minus sine square theta क्या होगा, नहीं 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 माफ कीजिएगा, ये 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 हाँ अब ठीक है, रूट ऊपर में था, तो one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, और कॉस स्क्वायर थीटा रूट के बाहर आके क्या हो जाएगा, cos theta by sine theta. Cos theta by sine theta क्या होगा, कॉट थीटा। तो y is equal to cot inverse cot theta, मतलब y is equal to theta, और थीटा कितना है, साइन इनवर्स x। तो dy by D x यहीं पे लिख देते हैं one by under root one minus x square. जी हाँ, बिल्कुल सही है। तो ये था तेईस नंबर सवाल का solution. अब आ जाइए सवाल नंबर चौबीस में। देखिए one minus two x square, अभी अभी ऐसा क्वेश्चन हमने पिछले इसमें किया है, तो इसको x के जगह पे साइन पुट कर दीजिए। Let x is equal to sine theta, तो हमारा y जो है ये क्या हो जाएगा, sec inverse one by one minus two sine square theta, one by one minus two sine square theta. तो y is equal to sec inverse one by cos two theta, क्योंकि one minus two sine square theta का डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दीजिए one by cos two theta. और हम इसे और क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse one by cos sec sec two theta. और हम इसे क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse sec खत्म हुआ, क्या हो गया टू थीटा, मतलब y is equal to two sine, यहाँ पे छूट गया, तो क्या लिखेंगे, theta is equal to sine inverse x। तो y is equal to क्या लिखें, टू साइन इनवर्स x। तो dy by D x क्या हो जाएगा, two by under root one minus x square, जो कि है चौबीस नंबर सवाल का आंसर। अब देखिए पच्चीस नंबर सवाल, जो मैं अभी अभी बताया था कि पच्चीस और इकतीस जो है वो एक ही जैसे है, तो आ जाइए ट्वेंटी फिफ्थ नंबर सवाल, इसका जो आंसर है इतना है, लेकिन इकतीस नंबर सवाल देखेंगे तो उसका आंसर में माइनस लगा हुआ है। दोनों सवाल हैं सेम, लेकिन लगा हुआ है माइनस। यहीं पे हम दोनों बता देते हैं, ठीक है। इकतीस नंबर सवाल में भी इकतीस को सॉल्व करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा देख लेते हैं। फिलहाल हम इस आंसर के लिए सॉल्व करते हैं। तो let x is equal to tan theta, theta is equal to tan inverse x। ठीक है जनाब, आगे चलते हैं। तो हमारा जो y है वो क्या हो जाएगा, sine inverse one by under root one plus tan square theta. ठीक है, y is equal to sine inverse, ठीक है, one by one plus tan square theta क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा रूट से बाहर आके क्या हो जाएगा, सेक थीटा।
y is equal to sine inverse cos theta, ठीक है। अब देखिए ध्यान समझिएगा, y is equal to sine inverse, अब cos थीटा, cos थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, sine pi by two plus theta. बोलेंगे सर ये कैसे, pi by two minus theta लिख दीजिए, pi by two minus theta भी तो लिख सकते हैं ना, पर pi by two minus theta लिख देंगे तो आंसर माइनस आ जाएगा। लेकिन क्या गलत है? जी नहीं, बिल्कुल सही है बाबू, ध्यान समझिएगा। पाई बाई टू ऐसा sine pi by two minus theta ये होता है कॉस थीटा, और sine pi by two plus theta ये होता है कॉस थीटा। ये कैसे भाई? तो pi by two minus theta, 90 degree में से कोई एक्यूट एंगल निकालिए, वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, और हम जानते हैं कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी वैल्यूज जो हैं साइन का, कॉस का, टेन का और उनके रेसिप्रोकल का वैल्यूज क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। आपने ये तो पढ़ा होगा, ऐड शुगर टू कॉफी, पहला क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, दूसरे में साइन पॉजिटिव। देखिए तो sine pi by two plus theta ये क्या कौन से क्वाड्रेंट में होगा, ये सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। तो सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, पॉजिटिव, पाई बाई टू है तो ट्रांसफॉर्मेशन होता है, तो यहाँ प्लस कॉस थीटा। यही वाला कॉन्सेप्ट है, और ये मेरे हिसाब से आपने ट्रिगोनोमेट्री पढ़ा होगा। देखिए ट्रिगोनोमेट्री का यूज़ पूरे मैथ में है, तो मुझे लगता है कि आप एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। तो sine pi by two plus theta, sine inverse, तो y is equal to, y is equal to pi by two plus theta, मतलब y is equal to pi by two plus tan inverse x। तो dy by dx pi by two का differentiation जीरो और tan inverse x का one by one plus x square. बाबू क्या होता जब cos थीटा को sine pi by two minus theta ले लेते, तो माइनस ले लेते तो आंसर क्या आ जाता, माइनस में, यहाँ पे माइनस हो जाता, यहाँ पे भी माइनस होता तो यहाँ पे क्या हो जाता, एक माइनस आ जाता। तो ये था 25 नंबर सवाल का आंसर, ठीक है। कॉट भी लेके बना सकते थे, देखिए कॉट लेके बनाएंगे तो और आसानी से हमारा आंसर आएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लिए होंगे। अब देखिए जरा, हम ना tan के जगह पे कॉट ले लेते हैं, यहाँ पे क्या ले लें, कॉट थीटा, तो theta is equal to cot inverse x, ठीक है। वन प्लस टेन को हम क्या लिख दें, वन प्लस cot square theta, और cot square one plus cot square theta क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। और कोसेक स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, रूट के बाहर निकाल के कोसेक थीटा, ठीक है। और वन बाई कोसेक थीटा क्या होता है, साइन थीटा, अरे होगा कि नहीं होगा। और आ, यहाँ पे y is equal to क्या होगा, सिर्फ थीटा, मतलब थीटा कितना है, कॉट इनवर्स x। तो dy by D x क्या होगा, dy by D x जो होगा वो क्या होगा, minus one by one plus x square, ठीक है। तो इकतीस नंबर सवाल को ऐसे भी बना सकते हैं, इकतीस नंबर सवाल और ये दोनों सेम ही सवाल है पच्चीस, तो कैसे भी हम सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, answer will be same and you and you will get hundred percent marks. तो स्टूडेंट ये था पच्चीस। अब हम आ जाइए छब्बीस नंबर सवाल में। ये तो बहुत ही आसान सवाल है, वन प्लस टेन पुट कर देंगे तो वन प्लस टेन और one minus tan, tan pi by four minus theta होता है, बहुत आसान है, देख के आप सॉल्व कर लेंगे। Let x is equal to tan theta, तो y इज इक्वल टू हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, theta is equal to tan inverse x, ठीक है। तो y is equal to tan inverse one plus tan theta और one minus tan theta, y is equal to tan inverse tan pi by four plus theta, ठीक है। Y is equal to tan inverse, tan inverse लिखने की जरूरत नहीं है, हम y is equal to क्या लिख दें, pi by four plus theta, मतलब y is equal to pi by four, theta कितना था जी, tan inverse x। तो dy by dx pi by four का differentiation zero, tan inverse x का one by one plus x square, ये आंसर है। बहुत ही आसान था, कोई जान नहीं है क्वेश्चन में। ये था क्वेश्चन नंबर छब्बीस। अब आ जाइए सत्ताईस में। सत्ताईस क्या कहता है, y is equal to cot inverse y। देखिए सबसे पहले हम x को क्या पुट कर देते हैं, tan थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, tan inverse x। x को क्या पुट कर देते हैं, tan थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू हो जाएगा tan इनवर्स x। तो y जो है बाबू वो हो जाएगा cot inverse one plus tan theta और वन माइनस tan थीटा। तो हमारा जो y है cot inverse tan pi by four plus theta. यहाँ कॉट यहाँ tan बात नहीं बना, हम क्या करेंगे, y is equal to cot inverse tan को कॉट में बदलेंगे और cot pi by two minus pi by four plus theta, ठीक है। Y is equal to cot inverse cot खत्म, pi by two minus pi by four, pi by four हो जाएगा और यहाँ माइनस प्लस को माइनस कर देगा तो y इतना आ गया। अब ध्यान से समझिएगा, y is equal to pi by four minus tan inverse x, तो dy by dx, pi by four constant है इसलिए differentiation जीरो और zero minus tan inverse x का one by one plus x square minus आता है इसका। हाँ जी, इसका आंसर क्या आ गया, minus one by one plus x square. ये हो गया ट्वेंटी सेवन नंबर सवाल का solution स्टूडेंट। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे, ट्वेंटी एट पे। अब देखिए ये तो tan थ्री थीटा का फॉर्मूला ही दिख रहा है, तो हम पुट करते हैं x is equal to tan theta, तो theta is equal to tan inverse x, ठीक है। तो y is equal to tan inverse three tan theta. देखो स्टूडेंट, ये देख के अगर तुम घबरा रहे हो इसका मतलब ये है कि आपको फॉर्मूला याद नहीं है। अगर देख के ना तुम घबरा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको फॉर्मूला याद नहीं है। फॉर्मूला याद रहेगा आप कभी नहीं घबराएंगे, आप देखते पता चल जाएगा कि अच्छा ये तो three tan theta minus tan cube theta minus one minus three sorry by one minus three tan square theta का फॉर्मूला है। तो हमें x के जगह पे tan पुट करेंगे तो हमारा डायरेक्ट tan थ्री थीटा आ जाएगा। यहाँ कॉट भी रह सकता है, tan भी रह सकता है। tan दिया है हमारे लिए ज़्यादा आसान है। तो tan क्यूब थीटा और by one minus three tan square theta. और बाबू ये पूरा जो फॉर्मूला है ना, ये पूरा जो फॉर्मूला है ये इसको हम tan थ्री थीटा कह सकते हैं। तो y is equal to tan inverse tan three theta, ठीक है। तो y is equal to three theta मतलब y is equal to three tan inverse, देखिए तो जरा यहाँ थीटा इज इक्वल टू क्या है, tan इनवर्स x है। तो dy by dx is equal to three into one by one plus x square, which can be further arranged.
Three by one plus x square. तो स्टूडेंट ये है ट्वेंटी एट नंबर सवाल का आंसर। ठीक है, हम चलते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर सवाल की ओर। मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे, कोई जान नहीं था क्वेश्चन में। उनतीस नंबर सवाल में अब हम एंटर करते हैं। तो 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 ठीक है, ये भी काफ़ी आसान सवाल है। मैंने आपको बताया था कि अगर ए बाई बी है तो ए बाई बी को हम बाबू कैसे लिख सकते हैं, one by B by A, बहुत आसानी से लिख सकते हैं। तो हम इसको ऐसे पहले अरेंज कर दें, cosec inverse one by two x by one plus x square. ठीक है, और अब हम x is equal to tan theta put करते हैं। X is equal to क्या हो गया, tan थीटा, तो theta is equal to tan inverse x। ठीक है, तो y is equal to cosec inverse one by two tan theta by one plus tan square theta. तो y is equal to cosec inverse one by sine two theta. अब कहेंगे सर ये कहाँ से, तो ये जो पूरा है ये ये साइन टू थीटा का फॉर्मूला है। देखो साइन टू थीटा और tan टू थीटा में इतना ही फर्क है कि यहाँ पे अगर प्लस है तो साइन टू थीटा का, यहाँ पे नीचे में माइनस है तो tan टू थीटा का। तो y is equal to cosec inverse cosec two theta, और हम फर्दर y को क्या लिख सकते हैं, y is equal to two theta, और थीटा कितना था, two into tan inverse x, dy by d x क्या होगा, two by one plus x square. ठीक है, यही आंसर है, two by one plus x square. Video को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए। हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी में। थर्टी भी वैसा ही करेंगे, y is equal to sec inverse, इसको कैसे लिखा जा सकता है, ये पूरे को हम नीचे डिनोमिनेटर में ला सकते हैं, तो ये ऐसे लिख सकते हैं one minus x square by one plus x square. ठीक है, और हम x के जगह पे क्या पुट कर दें, tan थीटा, तो थीटा क्या हो जाएगा, tan इनवर्स x। ठीक है।
तो हमारा y क्या हो जाएगा, sec inverse one by one minus tan square theta by one plus tan square theta, ठीक है। तो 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 हम ये पूरे को पूरा को देखिए जरा, ये है cos टू थीटा का फॉर्मूला। सो हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse, y is equal to sec inverse one by cos two theta, ठीक है। तो y is equal to sec inverse sec two theta, ठीक है, यहां तक कर लेते हैं। और हम क्या लिख दें, y is equal to two theta, y is equal to two theta कितना है, कहाँ गया, tan inverse x। तो dy by dx जो है ये आ जाएगा two by one plus x square. Thirty number सवाल का आंसर हाँ बिल्कुल सही है। तो ये है क्वेश्चन नंबर थर्टी का solution. हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। वीडियो का लेंथ देख लेने दीजिए। It has been more than one hour. चलिए ये लास्ट सवाल होगा। Y is equal to sine inverse one plus x square, tan put करते हैं, वन प्लस tan क्या आ जाएगा, sec, और ऊपर जाके cos आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम let x is equal to tan theta put करते हैं, ठीक है। तो theta is equal to tan inverse x। अब हमारा जो y है ये क्या हो जाएगा, sine inverse one by under root one plus tan square theta. तो y is equal to sine inverse one by one plus tan square theta sec square theta, और sec स्क्वायर थीटा बाहर आके क्या हो जाएगा, sec theta. y is equal to sine inverse one by sec क्या हो जाएगा, cos, cos theta. और साइन और cos है तो बात बनेगा नहीं, यहाँ साइन इनवर्स तो यहाँ साइन रहना चाहिए। तो y is equal to sine inverse sine pi by two minus theta.
तो हमारा जो y है ये खत्म हो जाएगा साइन इनवर्स साइन से, तो क्या बच जाएगा pi by two minus theta, यानी y is equal to pi by two, theta कितना है tan इनवर्स x, तो dy by d x pi by two का जीरो और माइनस है तो minus one by one plus x square. ये था थर्टी वन नंबर सवाल का आंसर। अब हम चलते हैं थर्टी टू नंबर सवाल में। देखिए थर्टी टू नंबर सवाल, देखिए हम x के जगह पे tan थीटा पुट करते हैं या cot थीटा पुट कर लेते हैं। X के जगह पे हम cot थीटा पुट कर लेते हैं, बेटर होगा। तो या हम ऐसा कर सकते हैं क्या, y is equal to sec inverse one plus x square और minus one minus x square, ऐसा कर सकते हैं। और हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sec inverse one by minus one minus x square और वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है इसको क्या कर देंगे, नीचे कर लेंगे। तो y is equal to sec inverse, ठीक है। अब हम देखते हैं ये जो वन माइनस एक्स स्क्वायर और वन प्लस एक्स स्क्वायर है, x के जगह पे हम tan थीटा पुट कर देते हैं। तो x is equal to tan theta, let x is equal to tan theta, तो therefore theta is equal to tan inverse x, theta is equal to tan inverse x। तो अब हमारा y जो है ये क्या हो जाएगा, sec inverse one by minus, minus को ऊपर कर ले, ये माइनस को हम ऊपर कर लेते हैं, one minus tan square theta और one plus tan square theta, ठीक है। और हम इसको थोड़ा सा और अरेंज करके sec inverse minus one by, ये किसका फॉर्मूला है, cos टू थीटा का, तो यहाँ पे लिख दें cos टू थीटा, ठीक है। अब देखिए इसको हम जरा सा माइनस को नीचे ले लें, बहुत आसान है, हम माइनस को अगर नीचे ले लेते हैं तो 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 ये सेक हो जाएगा, या हम ऐसा कर दें y is equal to answer को लाने के लिए sec inverse ऐसा लिख दें, माइनस सेक टू थीटा लिख सकते हैं, और माइनस सेक टू थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to sec inverse sec minus two theta लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? आसानी से लिख सकते हैं। अब हम जरा देख लीजिए, y is equal to minus two theta, y is equal to minus two theta कितना है, tan inverse x, theta tan inverse x है। तो y is equal to minus two into one by one plus x square, y is equal to minus two by one plus x square. Student आप x के जगह पर tan थीटा जो मैंने पुट किया है, आप cot थीटा भी आप पुट करके बना सकते हैं, बहुत आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। दोनों में सेम ही प्रोसेस है, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्टूडेंट ये था 32 नंबर सवाल का आंसर। बाबू ये वीडियो का जो लेंथ है it has been become one hour ten minute, almost eleven minute. तो आज के लिए ये 32 नंबर का ही सवाल था। आज आपको साढ़े छः बजे, आज आप जो वीडियो देख रहे हैं ट्वेंटी फिफ्थ को, आज साढ़े छः बजे इसका जो दूसरा पार्ट है, इक्कीस या सॉरी उन्नीस या बीस सवाल और बचा है, वो भी आपको अपलोड हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए थैंक यू। अगर आपने लास्ट तक बना है, बने रहे हैं वीडियो में, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप वीडियो को देखते रहिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। That's all for today. Thank you, have a good day.